शादी से पहले हर लड़के लड़की को कर लेने चाहिए ये चार काम, मजबूत बनेगा रिश्ता। लड़का हो या लड़की, शादी दोनों के जीवन का सबसे बड़ा अहम कदम होता है। शादी के बाद दोनों के जीवन में बदलाव आना शुरू हो जाते हैं। कुछ लोग इन बदलावों को आसानी से अपने जीवन में ढाल लेते हैं तो कई कपल को शादी के बाद होने वाले बदलावों को समझने और अपनाने में समय लगता है। अगर वह इन बदलावों को सकारात्मकता के साथ अपनाते हैं तब तो दिक्कत नहीं होती, वरना शादीशुदा जीवन में परेशानियाँ शुरू हो जाती है। ऐसे में लड़का लड़की को हर तरह से तैयार रहना चाहिए। दो लोग एक साथ जीवन बिताने जा रहे होते हैं। शादी करने के लिए लोग तैयार तो हो जाते हैं, लेकिन अक्सर शादी के बाद उन्हें महसूस होने लगता है कि जैसा वह चाहते थे या सोचा था वैसा इस रिश्ते में नहीं है। शादी कल्पना की दुनिया से बाहर होती है, इसलिए भविष्य में अपने शादीशुदा जीवन को सुखी बनाने के लिए हर लड़के और लड़की को शादी से पहले कुछ काम कर लेने चाहिए। चलिए जानते हैं शादी से पहले दूल्हा दुल्हन को क्या काम करना जरूरी है, ताकि बाद में पछताना न पड़े। शादी से पहले पार्टनर से करें बात। शादी से पहले कम से कम एक बार अपने होने वाले लाइफ पार्टनर से जरूर बात करें। आपने अपने जीवन साथी के लिए क्या सोच रखा है और जिससे आपकी शादी होने वाली है, उसका व्यक्तित्व कैसा है, ये बात आपको पहले से पता होनी चाहिए। जीवन साथी से पूछे सवाल। अपने जीवन साथी से शादी से पहले ही सभी बातें साफ पूछ या बता दें। जैसे शादी के बाद नौकरी करने को लेकर लड़की का क्या प्लान है और लड़का क्या चाहता है। इसके अलावा शादी के बाद क्या लड़का दूसरे शहर या देश में शिफ्ट होने की सोच रहा है और इस बारे में आप क्या चाहती हैं। शादी के लिए खुद को करें तैयार। हर लड़का या लड़की अपने पार्टनर में सबसे बेस्ट जीवन साथी को चाहता है, इसलिए जरूरी है कि शादी से पहले आप मेंटल और फिजिकल अपीयरेंस पर काम करें ताकि आपका लाइफ पार्टनर आपसे इम्प्रेस रहे। जिम्मेदारियां उठाने के लिए रहे तैयार। शादी के बाद लड़के और लड़की दोनों की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। पारिवारिक, सामाजिक जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए खर्च में भी बढ़ोतरी होती है। लड़के और लड़की दोनों को इसके लिए तैयार होना पड़ेगा। शादी से पहले ही आप इसके लिए तैयार हो जाए।